हेलो फ्रेंड्स, हम सीख रहे हैं EMRS practice paper और इसी सीरीज़ में हम जो हमारा फिफ्थ प्रैक्टिस सेट था उसका बाकी 50 MCQs आज के lecture में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, मेरे साथ कॉपी पेन लेकर बैठिएगा and without wasting any time, uh, let's start. देखिए क्वेश्चन है कि Anita Desai's novel Bye Bye Blackbird explores theme of. अगर हम बाय बाय ब्लैकबर्ड की थीम की बात करें तो आपको मिल जाती है फ्रेंड्स, इसका जो आंसर मिल जाता है वो है कल्चरल आइडेंटिटी जो है इसकी थीम रही है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। Question number 52, find the antonym of monotonous. देखिए मोनोटोनस की बात करें तो मोनोटोनस होता है डल, जिसको आप कहते हैं नीरस, एकदम रिपीटियस। डिजास्ट्रस होता है वेरी बैड या हार्मफुल या अनसक्सेसफुल या डिवास्टेटिंग, आप इसका कह सकते हैं सिनोनिम। टेरिफाइंग होता है डरावना। टेरिबल होता है अनप्लीजेंट, वेरी अनप्लीजेंट को जो फ्राइटेंड होता है, अपसेट होता है, उसको आप क्या कहते हैं, टेरिबल कहते हैं। और इंटरेस्टिंग हो जाता है आ, कोई चीज़ आपके मनोरंजक है, इंटरेस्ट जिसमें आपका है, रुचिकर है। तो देखिए मोनोटोनस अगर है तो ऑब्वियसली इसका जो ऑब्जेक्ट होगा वो होगा आपका इंटरेस्टिंग। हालांकि फ्रेंड्स जो पीजीटी का एग्ज़ाम हुआ उसमें लिटरेचर बहुत कम आया था। चलिए फिर भी आप अपनी तैयारी करके चलिए, पता नहीं होता एग्जामिनर के मूड का वो क्या लिटरेचर दे दे। हालांकि तीनों चीज़ों की ब्लेंडिंग इक्वली होनी चाहिए, I think so. चलिए आगे बढ़ते हैं। Find the antonym of obscene. Obscene होता है जिसको आप कहते हैं मीन्स uh, अश्लील या ऑफेंसिव होता है, अनएक्सेप्टेबल जो होता है किसी सोसाइटी के लिए वो ऑब्सीन होता है। तो ऑब्सीन का ऑब्जेक्ट डिसोबीडिएंट, डिसेंट, डिसलोकेट और कासस। देखिए डिसोबीडिएंट पता है आपको, डिसेंट ऑब्वियसली गुड होता है, ऑनेस्ट जो फेयर होता है उसको डिसेंट कहते हैं। डिसलोकेट होता है किसी सिस्टम को रोक देना, किसी प्लान को रोक देना। और कॉसस होता है वेरी केयरफुल। तो ऑब्सीन अगर है तो ऑब्वियसली फिर क्या होना चाहिए, ऑब्जेक्ट इसका डिसेंट होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। क्वेश्चन मिसिंग है, हमेशा एक आधा क्वेश्चन मिस हो जाता है। The King James Bible was published in. King James Bible जो है वो कब आई थी? देखिए अगर ऑथराइज्ड वर्जन की बात करें बाइबल का, जो किंग जेम्स किंग जेम्स बाइबल कही जाती है, तो ये आई थी 1611 में। हालांकि इसकी जो ट्रांसलेशन है, English ट्रांसलेशन, वो शुरू हुई थी 1604 में और 1611 में कंप्लीट हो गई थी। इसमें है फ्रेंड्स 39 बुक्स और 27 बुक्स। 39 तो है ओल्ड टेस्टामेंट में, टू पार्ट्स में है बाइबल, एक Old Testament and New Testament, और न्यू टेस्टामेंट में है 27 बुक्स। तो क्वेश्चन ये भी आपका बन जाता है 39, 27 और 1611 और 1604। किंग जेम्स बाइबल जो ऑथराइज्ड वर्जन है बाइबल का, वो किंग जेम्स बाइबल को ऑथराइज्ड वर्जन जो है वो कहा जाता है। The word nature in eighteen century literature stand for, अगर एटीन सेंचुरी में नेचर की बात करें तो किसके लिए स्टैंड होता है? Nature of writing, external nature, human nature and universe. Nature अगर है तो ऑब्वियसली वो ह्यूमन नेचर के लिए वर्ड यूज हुआ है। आगे है question heroic, heroic quatrain is, heroic quatrain क्या होता है? देखिए एक पोएटिक स्टेंजा है जिसमें फोर लाइंस होती हैं, ऑब्वियसली जानते हैं, और किस में होती है? आयम्बिक पेंटामीटर में होती है। तो देखिए ऑप्शन पढ़ लेते हैं। Stanza in blank verse eight lines stanza in iambic hexameter, four line stanza in iambic pentameter, six line stanza in iambic pentameter. तो क्वाट्रेन नाम से ही पता लग रहा है, ऑब्वियसली फोर लाइंस होगा, तो four line stanza in iambic pentameter. Clear? और मोस्टली क्या होता है, first and third line, one two three four, तो फर्स्ट लाइन और थर्ड लाइन ये क्या करती है, ये राइम करती हैं, और सेकंड और फोर्थ लाइन सिमिलरली ये भी राइम करती हैं। और हर लाइन में खास बात यह है कि टेन सिलेबल होते हैं। क्लियर? चलिए आगे बढ़ जाते हैं। The historical novel began in, बहुत अच्छा सा क्वेश्चन है। हिस्टोरिकल बीगन नॉवल जो है वो कब शुरू हुए? Restoration period, Augustan age, Victorian period and romantic period. तो हिस्टोरिकल नॉवल की बात करें तो वो एटीन सेंचुरी में जो है वो आए थे। क्लियर? और वास्तव में देखिए जो पहला हिस्टोरिकल नॉवल, जो ट्रू हिस्टोरिकल नॉवल है वो कहा जाता है, एक राइटर रही हैं Maria Edgeworth, E D G E Edgeworth. इनका नॉवल था एक Castle Rackrent, R A C K R E N T, जो आया था 1800 में। इसको पहला फर्स्ट ट्रू हिस्टोरिकल नॉवल ये कहा जाता है English का। क्लियर फ्रेंड्स? चलिए आगे बढ़ जाते हैं। तो आपका रोमांटिक एज जो है वो आपका आंसर हो गया। एडहॉक बिल्कुल क्लियर वर्ड है, लेटिन वर्ड है, फैमिलियर वर्ड है आपका। एडहॉक का क्या मतलब होता है?
एडहॉक देखिए, at first sight for this purpose without consideration of wider application and from the effect to the cause और एट एनी प्राइस। एडहॉक क्या होता है? एडहॉक पे जो नियुक्ति आपने सुनी होगी टीचर्स की, एडहॉक पे नियुक्ति, यानी for this purpose without consideration of wider application, एक पर्टिकुलर पर्पस के लिए इससे ज़्यादा नहीं सोचा जाएगा, यानी टेम्पोरेरीली जो जॉब होती है उसको आप एडहॉक नियुक्ति कहते हैं। क्लियर? तो उस सेंस में हम इस वर्ड को यूज़ करते हैं। चलिए, कल्पा लेविस लैटिन मीन्स, कल्पा लेविश होता है from the effect to the cause, slight fault, a man of genius at any price. तो स्लाइट फॉल्ट के लिए आप इस वर्ड को यूज करते हैं, कल्पा लेविश। क्लियर फ्रेंड्स? चलिए आगे बढ़ जाते हैं। The clerk turned a deaf ear to his officer's advice. The clerk turned a deaf ear, deaf ear turn deaf ear क्या होता है भाई? देखिए, disputed, paid attention to, disregarded and acknowledged gratefully. तो टर्न डीफ ईयर यानी आदमी ने सुना और कहते ना हिंदी में एक बात आती है, कन बहरा कर दिया, यानी सुना और आदमी ने क्या कर दिया, इग्नोर कर दिया। क्लियर? तो इग्नोर करने के सेंस में आप क्या यूज़ करते हैं, टर्न डीफ ईयर जो है वो यूज़ करते हैं। इग्नोर कर दिया, रिफ्यूज़ कर दिया, तो dispute, paid attention, disregard, disregarded जो है आप इसका ऑप्शन जो है वो टिक कीजिए। ओके, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। My close friend got the sack from his first job recently. Got the sack, शायद पहली बार आपने सुना होगा इडियम। गॉट द सैक का मतलब क्या होता है? देखिए, got rid of and was demoted from और was dismissed from. Got sack कहते हैं डिसमिस्ड फ्रॉम, जब कहीं से डिसमिस हो गया तो वहाँ हम यूज़ करते हैं got the sack. Clear friends? चलिए, our house is within a stone throw from the red building. हमारा जो घर है वो क्या है, फ्रॉम ए स्टोन थ्रो। कहाँ? एक पत्थर की पहुंच में, एक पत्थर फेंको तो मेरे घर तक पहुंच जाएगा, विद स्टोन थ्रो। क्लियर? तो far off, far away, very near to and beside, किस सेंस में हम इस वर्ड को यूज़ करते हैं? With a stone, within stone throw होता है वेरी नियर टू, बहुत नज़दीक, और एट आर्म्स लेंथ। अब देखिए दूसरा एट आर्म्स लेंथ यानी जहां हमारे हाथ की जो पहुंच है वहां तक हम कोई चीज़, कोई काम कर रहे हैं, एट आर्म्स लेंथ कोई सामान है, एट आर्म्स लेंथ है, तो एट आर्म्स लेंथ अगर है तो ये ईडियम यूज़ करते हैं हम डिस्टेंस के लिए, दूर है। क्लियर? और स्टोन थ्रो नज़दीक, और दोनों में देखें तो दोनों ऑब्जेक्ट नज़र आते हैं हमें ईडियम्स। क्लियर? तो वेरी नियर टू इसका आंसर हो गया। Find the misspelled word. Misspelled को देखें, इडियोसिंक्रेसी, आइडलाइज, इडियोसी और आइडियोलॉजी। देखिए idiosyncrasy, C R A C Y C R A S Y, okay बिल्कुल ठीक है word. Idealise, L I Z E और एल I S E दोनों प्रचलन में होती हैं ऐसी जगह। इडियोसी और आइडियोलॉजी, आइडियोलॉजी भी ठीक है, इडियोसी जो है ये गलत यहाँ स्पेलिंग लग रही है, I D I O C Y होना चाहिए इडियोसी। कोई काम स्टूपिडिटी से कर रहे हैं वहाँ आप इडियोसी का आप यूज़ करते हैं, क्लियर। बाकी तो सारी चीज़ें पढ़ी हुई हैं यहाँ तीनों चारों वर्ड आपके। अच्छा, यहाँ भी मैथमेटिशियन, स्टेटिशियन, डाइटिशियन और फिजिशियन। चलिए फिजिशियन से ही शुरू कर लें, ठीक है। डाइटिशियन, ओके, स्टेटिशियन ठीक लग रहा है। मैथमेटी, M A T H, math, M A T H E M A T I C I A N, obviously misspelled है, M A T H E M A T I C I A N, clear. तो गलत है, दो जगह गलती दे रखी है इसमें, दो क्या यही है आपकी, एम ई टी आई नहीं होगा और यहाँ ए की जगह ई, ई की जगह ए, ये होगा, तो ये इस वर्ड में आपकी एरर है। Find the misspelled career, C A double R I E R, okay, C A double R double E R, C O U R I E R, barrier, तो C A R double E R, इसी में आपकी मिस्टेक हो गई, डबल आर नहीं होता। Belief that war and violence are unjustified, एक ऐसा बिलीफ जिसमें आप कहते हैं कि वार और वायलेंस जो है वो नहीं होनी चाहिए। Neutralism, neutralisation, pessimism, neutral, naturalisation and pacifism. तो ऑब्वियसली पैसिफिज्म को आप कहते हैं जब belief, a belief that war and violence are not justified, clear. तो एक राइटर का कमेंट करिए मुझे, राइटर का नाम बताइए ज़रा, ऐसा राइटर जो पैसिफिस्ट रहा है। अ ग्रुप ऑफ गर्ल्स क्या कहा जाता है, एक बार टीजीटी में ये क्वेश्चन पूछा गया है, बेवी, कॉवी, ट्रूप एंड कॉट्री। तो ग्रुप ऑफ गर्ल्स की बात करें तो ऑब्वियसली कहा जाता है बेवी, ओके। और एक बार मुझे याद आ रहा है ग्रुप ऑफ कांस्टेबल भी पूछा गया था, अ ग्रुप ऑफ कांस्टेबल, उसको भी आप कमेंट करके मुझे बताइए क्या है। वन हु लव्स बुक, जो बुक्स को प्रेम करता है, scholar, bibliographer, teacher, bibliophile, bibliophile, ये ऑप्शन आपका हो गया।
चलिए, one who walks in sleep, बिल्कुल मैकबेथ में आपको बिल्कुल मैकबेथ याद आ गया होगा प्ले, और लेडी मैकबेथ, उसको एक बीमारी थी, वो नींद में चलती चलते नींद में चलते चलने लगती थी। सोमनीलोक्विस्ट, ईगोइस्ट और सोमनेम्बुलिस्ट, और चौथा ऑप्शन अल्ट्रुइस्ट। तो ऑब्वियसली ये होती है बीमारी सोमनेम्बुलिस्ट। ओके, सोमना होता है नींद और एम्बुलिस, एम्बुलिस्ट से मतलब हो गया आपका टू वॉक। एसिडुअसली, एसिडुअसली क्या होता है भाई? Assiduously means sensitively, diligently, eagerly and bitterly. Assiduously, assiduous होता है हार्ड वर्किंग यानी डिलीजेंट। एसिडुअसली यानी जब आप किसी काम को केयरफुल अटेंशन के साथ और परिश्रम के साथ करते हैं तब आप यूज़ करते हैं एसिडुअसली। तो डिलीजेंटली ऑब्वियसली हो गया, डिलीजेंट एसिडुअस होता है। चलिए आगे वाला वर्ड है बेटिफिक मीन्स। बेटिफिक मीन्स, देखिए वोकैब के 10-15 क्वेश्चन कम से कम आते ही आते हैं हर एग्जाम में। इसमें भी मुझे लगता है कम से कम 15 क्वेश्चन आए थे। किसमें? EMRS में। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ जाते हैं। बेटिफिक मीन्स, बेटिफिक होता है avant garde, helpful, blissful and smilingly. तो बिटिफिक की बात करें, कोई चीज़ है मेकिंग ब्लिसफुल और ब्लेस्ड होती है उसको आप बिटिफिक कहते हैं, यानी बिल्कुल ब्लिसफुल, डिलीजेंट, डिलाइटफुल कह दीजिए, हैप्पीनेस जो जिसमें बिल्कुल खुशी नज़र आती है तो बिटिफिक होती है। क्लियर? तो आपका ऑप्शन क्या होना चाहिए? होना चाहिए ब्लिसफुल। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। बोनाफाइडा मीन्स, बोनाफाइडा क्या होता है? Honourable, remunerative, well made and genuine. तो बोनाफाइडा यूज़ करते हैं हम किसके लिए? जेन्युइन के लिए। बिल्कुल प्योर ब्रेड इसका एक सिनोनिम होता है, P U R E pure, B R E D pure bred. Clear? और हाँ देखिए, आप लोगों में से किसी के पास EMRS का सेट बुकलेट अगर आप थोड़ा सा कष्ट कर सकते हैं तो एक उसकी बुकलेट की पीडीएफ बना के ज़रा आप जो चैनल का व्हाट्सएप नंबर है उस पर आप सेंड कर दीजिएगा, ताकि मैं सबको वो भी अवेलेबल करा दूंगा। चलिए, डेक्सटेरिटी मीन्स, डेक्सटेरिटी क्या होती है? डेक्सटेरिटी होती है स्किल और एड्रॉइटनेस आप इसको कह सकते हैं, ठीक।
अब किसी चीज़ में आप कुशल होते हैं तब आप डेक्सट्रेटी का यूज़ करते हैं। ओके, तो जेन्युइननेस, करेक्टनेस, स्किल, तो स्किल यहाँ पर जो है आपका इसका मीनिंग हो जाएगा। और बेलफुल क्या होता है, देखिए बेलफुल, बेलफुल की अगर बात करें, बेलफुल होता है हार्मफुल जिसको आप कहते हैं, बेलफुल यानी ओमनियस, दूसरा सिनोनिम हो गया इसका, ओवरफ्लोइंग, पर्नीसियस, अनएथिकल, एनवियस। तो पर्नीसियस यानी जो हार्मफुल होता है वो बेलफुल होता है आपका। चलिए भाई, यहाँ भी क्वेश्चन मिसिंग है। Bombay is London of India, दो जगह ब्लैंक दे रखा है, तो क्या होना चाहिए? देखिए आप Bombay is the, the Bombay is the London of India, the Bombay is the London of India, no article और द। तो बॉम्बे की बात करें, बॉम्बे की अगर आप लंदन से तुलना की जा रही है तो फिर यहाँ लंदन से पहले आपका द लगेगा इस जगह सेकंड ब्लैंक में। और फर्स्ट ब्लैंक में बॉम्बे है तो इससे पहले आर्टिकल की आपकी ज़रूरत नहीं है क्योंकि प्रॉपर नाउन है, तो नो आर्टिकल और द, इसको आप यहाँ टिक कीजिए, ये आंसर इसका होना चाहिए। The plural of synopsis will be, synopsis के प्लूरल की बात करें तो सिनॉप्सिस एस आई एस और S E S, S Y N O P S double I, S Y N O P S I double S. तो एस आई एस ये पैटर्न ध्यान दीजिए, जहाँ एस आई एस है मोस्टली जिन भी वर्ड्स में तो वो एस ई एस में बदल जाता है अगर हम प्लूरल की बात करें। The plural of man doctor will be, यहाँ थोड़ा सा कन्फ्यूज़न आपको हो सकता है, तो man doctor, man doctors, man doctors और मैन डॉक्टर्स, ऐसे कुछ कंपाउंड वर्ड्स हैं जिनमें जैसे मैन डॉक्टर्स है, डॉक्टर है, तो इनमें दोनों को ही हम प्लूरल बना देते हैं। एम ई एन मैन और D O C T O R S man doctors. Okay, दोनों ऑप्शन सेम दे रखे हैं, क्लियर। तो ऑप्शन आपका ये वाला ठीक होना चाहिए, मैन डॉक्टर्स। भाई अब तो किसी को भी ठीक कीजिए, टेक्निकल एरर यहाँ एक आ गई, टाइपिंग एरर कहिए आपने। There is a screw loses somewhere, loose somewhere, somewhere bold है यानी इसको बताना है वो place, frequency, manner, degree. Somewhere जगह की बात हो रही है, स्क्रू लूज समवेयर।
तो एडवर्ब ऑफ अ प्लेस आप यहाँ यूज़ कीजिए। Okay, he lives so that he may eat, so that, that यहाँ बताना आपको, he lives so that he may eat. Okay, तो सो that यहाँ भाई क्या काम कर रहा है, कंजंक्शन का काम कर रहा है मेरे विचार से। The cat loves comfort, the, the क्या है, द हमेशा क्या होता है, एडजेक्टिव होता है, कैट से पहले आ रहा है ऑब्वियसली, तो एडजेक्टिव होना चाहिए, ठीक है ना। You should talk less and work more. अब मोर की बात करें तो भाई मोर क्या होना चाहिए, it should be adverb. Clear. चलिए आगे बढ़ जाए। The student have been punished by the teacher for negligence of duty. Sentence क्या है भाई, हैड पनिश्ड, अच्छा वॉइस आ गई है I think, by the teacher for negligence of duty. Okay, the teacher had punished the students for negligence of duty, the teacher punished the students for negligence of duty, and the teacher have punished the students for negligence of duty. Have punished, punished और हैड पनिश्ड। ओके, और हैव पनिश्ड, भाई यहाँ देखिए हैव पनिश्ड, यस ऑप्शन तो यहाँ <laughs> यहाँ आप आइए, यानी ऑप्शन यहाँ तीनों में से कोई नहीं है, एक चौथा ऑप्शन मिसिंग है जो होना चाहिए था, क्योंकि जब आप बाय टीचर की बात कर रहे हैं तो द टीचर आ गया सबसे पहले आपका, द टीचर, और हैव बीन पनिश्ड यानी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है जिसकी पैसिव वहाँ दे रखी है, तो टीचर है हैज पनिश्ड द स्टूडेंट्स और फॉर नेग्लिजेंस ऑफ ड्यूटी, ये सबसे लास्ट में आप लगा दीजिए। तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की पैसिव वॉइस है यहाँ पे। Okay, she is reading a novel, tense है प्रेजेंट कंटिन्यूअस, तो a novel is being read by her, a novel is being read by her. Okay, has been, is read, was reading, तो पहला ऑप्शन आपका ठीक हो जाता है। बढ़ जाते हैं 86, every Saturday I go out for shopping, for shops, for to shopping, for shop, no improvement. Every Saturday I go out for shopping, भाई मेरे विचार से कोई गलती यहाँ नहीं है, तो नो इम्प्रूवमेंट पर आप आइए। फॉर शॉपिंग अपनी जगह सही लगा हुआ है, जेरंड है।
He won, भाई इस सेट में बहुत सारे क्वेश्चन मिस हो गए हैं, तीन चार क्वेश्चन मिस हो गए। He won a medal and a scholarship both, okay, अच्छा ये इसी से मिलता जुलता ऑप्शन होगा। Both he won a medal and a scholarship, he won both a medal and a scholarship, no improvement. देखिए ही वॉन बोथ, अच्छा बोथ, तो बोथ की पोजीशन को लेके यहाँ क्वेश्चन होगा डेफिनेटली। तो ही वाज वो, he won a medal and scholarship both, अच्छा ही बोथ, ही वॉन, ही वो, ही वॉन बोथ, तो ये वाला ऑप्शन आपका सी वाला देखिए ठीक होना चाहिए मेरे विचार से। He won both a medal and a scholarship, okay. चलिए आगे वाला क्वेश्चन है, the whole block of flats including two shops were destroyed in fire. The whole block of flats, okay, including two shops, the whole block of flats, ठीक है, कहीं गलती नहीं है, including two shops were, okay, subject क्या है यहाँ, होल ब्लॉक, ब्लॉक है आपका सब्जेक्ट, तो ब्लॉक है सिंगुलर होना चाहिए। अब ये गलती यहाँ नज़र में आ गई, okay. Was destroyed in fire, कोई गलती नहीं है डिस्ट्रॉयड में, फायर में, इसमें भी नहीं है, तो यहाँ भाई it should be was, was होना चाहिए क्योंकि सब्जेक्ट यहाँ क्या है, होल ब्लॉक है। चलिए, the population of Kolkata is greater than Delhi although Delhi is the capital of India, no error. Yes, the population of Kolkata, Calcutta की पॉपुलेशन इज ग्रेटर देन किससे, दिल्ली। कोलकाता की पॉपुलेशन की तुलना हो रही है ना कि कोलकाता की, तो is greater than that of Delhi, ये आना चाहिए वर्ड यहाँ, देन दैट ऑफ दिल्ली, ध्यान दीजिए इस वर्ड पे। तो द, ये बी वाला ऑप्शन आपका फिर ठीक हो गया, सॉरी इसके हिसाब से एरर हो गई, बी वाले ऑप्शन में एरर होनी चाहिए, ठीक है। I hope you will have a good journey, I said, I also said good boy, ठीक है। तो I hope you will had a good journey, तो I bade good bye, I also said good boy and hope that he would have a good journey, ठीक होना चाहिए भाई ये वाला answer. I said that I hoped, said that I hoped नहीं, आई वॉज होपफुल नहीं, I said him good bye and wished him a good journey.
Wished him a good journey. अब देखिए यहाँ you will have a good journey, तो you will have है तो you would have इसको दीजिए, फिर यहाँ विश्ड क्यों लेके आए, तो ए वाला ऑप्शन आपका ठीक होना चाहिए। I invited Ram to come for a drive the following day. Okay, I invited Ram, तो I said to Ram, said to Ram, I put a question to Ram, I said Ram would you, ये ये दोनों काट दीजिए, ऊपर वाले दोनों में से कोई आंसर आपका होगा। I said to Ram will you come for a drive the next day और will you come for a drive the following day. अब आप पैसिव बना, इनडायरेक्ट बनाते हैं तो फॉलोइंग ले आते हैं <clears throat> और पैसिव आपकी यस फॉलोइंग आना चाहिए, नेक्स्ट डे का तो कोई मतलब नहीं है। अच्छा, ये क्वेश्चन मार्क यहाँ भूल गए, तो ये वाला बी वाला ऑप्शन आपका होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। The hotel is adjacent, adjacent के बाद the station, adjacent के बाद आप प्रपोजिशन यूज करते हैं क्या, adjacent to. Suddenly we were enveloped the dense fog, तो we were enveloped in dense fog, to for of in का आप यूज कीजिए। They have quarrelled a piece of land, to over of in, तो क्वारल के बाद आप यूज कीजिए they have quarrelled over. आगे बढ़ जाते हैं। They have been reading seven o'clock, तो रीडिंग के बाद क्या आ गया, टाइम दे दिया, टाइम यानी पॉइंट ऑफ टाइम, तो आप यहाँ यूज़ कर देंगे क्या, सेंस। ठीक है भाई, देखिए ऑप्शन में दे भी रखा है। Okay, the theme of Ezekiel's poetry is, Nissim Ezekiel की बात करें तो इज़किल की पोएट्री की क्या थीम रही है, rural life, life in the city, nature and mysticism. तो obviously life in the city जो है इज़किल की पोएम की थीम आपकी रही है। The figure speech in which we ascribe intelligence and personality to inanimate things is known as, एक ऐसी फिगर स्पीच जिसमें हम इंटेलिजेंस और पर्सनालिटी इनएनिमेट थिंग को बता देते हैं, यानी कोई निर्जीव वस्तु होती है उसको हमने क्या बता दिया, इंटेलिजेंस और पर्सनालिटी उसको हमने दे दी। ऑब्वियसली पर्सोनिफिकेशन की यहाँ बात हो रही है, तो पर्सोनिफिकेशन आपका आंसर होना चाहिए। आगे the correct term for a person of a material outlook and indifferent to culture. Okay, material outlook जिसका होता है, कल्चर के प्रति इंडिफरेंट होता है, तो उसको हम क्या वर्ड देते हैं, Philistine, barbarous, nomad and anarchist. तो ऑब्वियसली हम क्या कहते हैं उसको, Philistine.
Who changed his her religion some years ago, किसने अपना जो रिलीजन है वो बदल लिया था? Easy question, Anand Das is kill none of them. तो कमला दास की बात हो रही है, कन्वर्टेड टू इस्लाम। ईयर आप मुझे कमेंट करके बता दीजिए। नाम भी मैं बता दूं, कमला सुरैया नाम इन्होंने रख लिया था। चलिए लास्ट वाला क्वेश्चन, बड़ा प्यारा सा क्वेश्चन, बड़ा ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत बार जाने कितनी बार ये क्वेश्चन पूछा गया। Who stated these words for Shakespeare, soul of age, the applause, delight and wonder of our stage? किसने कहा है शेक्सपियर के लिए? Matthew Arnold, T S Eliot and Ben Jonson and T Eagleton. तो obviously wonder of stage, soul of age किसने कहा? बेन जॉनसन ने। देखिए बेन जॉनसन, जॉनसन ये स्पेलिंग है, ये एच इसमें नहीं है बेन जॉनसन में, तो बेन जॉनसन ने कहा। क्लियर? अच्छा क्वेश्चन दे दूं आपको, ये बताइए कहाँ कहाँ है। क्लियर? ये आपके लिए, इसको आपको ऑब्वियसली गूगल करना पड़ेगा। चलिए हो सकता है याद हो आपकी, नो प्रॉब्लम। तो चलिए फ्रेंड्स, आपका स्कोर क्या रहा, मेक एन ऑनेस्ट कमेंट। और इसी के साथ साथ आई होप आगे टीजीटी का पेपर बहुत अच्छे से होगा, उसकी तैयारी आप कर ही रहे होंगे। और हाँ, अभी तक Million Minds English app download नहीं किया है तो उसको कर लीजिएगा फटाफट। और इसी के साथ साथ हाँ, एक अपनी जो बुकलेट है उसको आप ज़रूर मुझे सेंड कर दीजिएगा, ताकि उसको मैं टेलीग्राम पे डाल दूँ और सब उसको देख पाएँ कैसा क्वेश्चन पेपर वो आया था। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। और फैमिली जल्दी से हंड्रेड के होने जा रही है, थोड़ा सा और उसको जल्दी कीजिएगा। And now thanks for watching this video.